हेलो एवरीवन, तो सुबह के बज चुके हैं 11 और हम लेकर के जा रहे हैं आपको ग्रामर की हेवन। तो माय डियर स्टूडेंट, आज है डे 4 ऑफ 120 रूल्स का, जिसमें हम कवर करने वाले हैं एक नया रूल। अभी तक हम लोगों ने सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट के बारे में बहुत कुछ पढ़ा, लेकिन आज के इस वीडियो सेशन में हम पढ़ेंगे कि सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट की प्लेसमेंट में क्या-क्या आ सकता है। आपको पता है ऑल टोटल हमारे पास 8 पार्ट ऑफ स्पीच होती हैं। कौन-कौन सी? Noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction and interjection. लेकिन अगर हम बात करते हैं सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट की, तो इस जगह पर आप सिर्फ और सिर्फ दो पार्ट ऑफ स्पीच का इस्तेमाल कर सकते हो। कौन-कौन सी? नाउन और प्रोनाउन। वन गो में हम नाउन और प्रोनाउन को भी समझ लेते हैं। अगर आपसे कोई पूछे what do you mean by the word noun, so दुनिया में कोई भी चीज़ पहली बार अगर एग्जिस्टेंस में आई तो उसको एक नाम दिया गया और वो हो गया आपका नाउन। तो इन शॉर्ट नाउन का मतलब होता है नेमिंग वर्ड्स। मैं यहाँ लिख भी देती हूँ, noun refers to naming words. ठीक है, अगर आप छोटे रहे होगे तो आपका नाम छोटू रखा गया होगा, अगर आप मोटे रहे होगे तो मोटू रखा गया होगा। आपके सामने एक स्क्रीन है, बोर्ड है, पेन है, मार्कर है, बहुत सारी चीज़ें हैं। सो जिसका भी नाम है वो नाउन है। और अगर आपको चाहिए कि प्रोनाउन आ जाए तो प्रोनाउन तब तक नहीं आ सकता जब तक नाउन को किक ना मिले। तो नाउन हटेगा तभी प्रोनाउन आएगा। सो आप ऐसे कंसिडर कर सकते हो, नाउन का रिप्लेसमेंट होता है pronoun. So pronoun used in place of noun. अगर नाउन ना मिले तो प्रोनाउन मिलेगा, प्रोनाउन ना मिले तो नाउन मिलेगा, राइट। तीसरी कोई भी पार्ट ऑफ स्पीच आपको सब्जेक्ट की जगह पर दिखाई नहीं देगी। अच्छा, तो ये तो हो गया एक पार्ट। अब थोड़ा सा हम और आगे बढ़ जाते हैं और, और कंसिडर करने की कोशिश करते हैं कि अगर नाउन और प्रोनाउन के अलावा कुछ हमें देखने के लिए मिलता तो क्या मिलता, है ना। आप कोई भी सेंटेंस सोचना, कोई भी सेंटेंस बनाने की कोशिश करना, आपको यही कंडीशन मिलेगी। नाउन और प्रोनाउन दो पार्ट ऑफ स्पीच ऐसी हैं जो कि आपकी सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट की प्लेस पर आ रही हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई भी तीसरी चीज मिल रही है तो उसे आप बोलते हैं नाउन की फैमिली। ओहो मैम, आपने तो हमें शॉक्ड ही कर दिया, नाउन का भी परिवार होता है। जी हाँ, नाउन का परिवार होता है और नाउन को निमंत्रण जाते हैं कि या तो अकेले आ जाओ या तो सपरिवार आ जाओ। तो नाउन ट्रेन का वो इंजन है जो कभी-कभी अकेला पटरी पर निकल आता है और कभी-कभी अपने सारे साथियों के साथ आता है। अब साथी कौन है इसके, नाउन की फैमिली कौन है, आइए देख लेते हैं। तो नाउन की फैमिली ना छोटी मोटी नहीं है, इसको कम मत समझना। नाउन की फैमिली में ऑल टोटल आपको कम से कम ना 5 फैमिलीज देखने के लिए मिलती है। Oh my god ma'am, 5 families, yes. सबसे पहली फैमिली होती है आर्टिकल नाउन। जैसे आप कंसिडर कर सकते हो अ बॉय और a girl, a article boy noun, a article girl noun.
अच्छा, अगर सेकंड कंसीडर करें तो अब लड़की को अगर आपने कुछ पूछा, एक लड़की मैंने देखी, अब लड़की कैसी थी, तो आपने बोला सुंदर थी, तो अब आप ये तो नहीं बोलोगे अ गर्ल, अब आप बोलोगे अ प्रिटी गर्ल, यही तो बोलोगे ना, यही बोलोगे कि नहीं बोलोगे? तो गर्ल हो गया आपका नाउन, और गर्ल को क्वालिफाई कर दिया तो बन गया एडजेक्टिव, और एडजेक्टिव के पहले लगा हुआ है आपका क्या, आर्टिकल। तो ज़रा हम इसको थोड़ा सा हटाते हैं और दूसरी फैमिली को समझने की कोशिश करते हैं कि आर्टिकल आएगा, एडजेक्टिव आएगा और क्या आ जाएगा ना। अच्छा मैम, लड़की सुंदर है, कितनी सुंदर है, तो मैंने कहा बहुत सुंदर है, तो आपने बोल दिया आ वेरी प्रिटी गर्ल, जिसमें अ आर्टिकल हो गया, वेरी एडवर्ब हो गया, प्रिटी आपका एडजेक्टिव हो गया और नाउन आपका गर्ल हो गया। तो मैंने लिख दिया तीसरी family, article, adverb, adjective and noun. Now कभी-कभी आपके जो नाउन होते हैं ना उनको आप गिन नहीं सकते, कभी-कभी आपके नाउन प्लूरल हो जाते हैं। जैसे मैंने कहा मैंने चॉकलेट खाई, या मैंने बोला मैंने चीनी उठाई। अब चीनी को तो नहीं गिन सकते आप, तो चीनी के लिए आप ए और एन का तो इस्तेमाल ही नहीं कर सकते, तो आप बोलेंगे चीनी दे दो। तो मैंने कहा कितनी चीनी चाहिए, तो आपने बोला थोड़ी चीनी चाहिए, तो आपने बोल दिया some sugar, I want some sugar. तो आपने क्या यूज़ किया, एडजेक्टिव यूज़ किया, और क्या यूज़ किया, नाउन यूज़ किया, एडजेक्टिव नाउन। मैंने कहा आपको कुछ और चाहिए तो भी मांग लो, तो आपने कहा मैम जूस दे दो। मैंने कहा कितना जूस चाहिए, आपने बोला मैम थोड़ा जूस चाहिए, लिटिल जूस चाहिए। तो मैंने कहा कितना थोड़ा, तो आपने बोला very little juice I want. Getting my point ना? तो आपने वेरी लिटिल जूस यूज किया। सो ये क्या हो गया आपका, एडवर्ब, एडजेक्टिव, नाउन। तो बन गई ना नाउन की पांच फैमिलीज, जिसमें आर्टिकल नाउन आएगा, आर्टिकल एडजेक्टिव नाउन आ सकता है, आर्टिकल एडवर्ब एडजेक्टिव नाउन आ सकता है, एडजेक्टिव नाउन आ सकता है, या फिर आपका एडवर्ब एडजेक्टिव नाउन आ सकता है। इन कंडीशंस में या तो आपका नाउन कोई प्लूरल हो सकता है, या तो आपका कोई नाउन अनकाउंटेबल हो सकता है, या फिर आपका कोई भी नाउन कंडीशन ऐसी बना रहा होगा कि वो गिनी नहीं जा सकती, right? So I hope this is quite clear to everybody. Now अब हम आगे बढ़ेंगे और हम कुछ सेंटेंसेस देख करके क्वेश्चंस को करने की कोशिश करेंगे। अब सबसे पहले मैं एक सेंटेंस लिख देती हूँ आप लोगों के सामने। मैंने कहा she is an intelligent woman.
राइट? दूसरा सेंटेंस मैंने लिखा, this man is my friend. Third question मैंने लिखा, Sita has so many friends, right? अब हम एक एक करके इसको करने की कोशिश करेंगे। आप अगर देखें तो आपको सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट तो तोड़ना आ ही गया है। यहाँ पर आपका वर्ब है इज, यहाँ पे भी आपका वर्ब है इज, और यहाँ पर आपका वर्ब है हैज। अगर आपसे मैं पूछूं भी वर्ब कौन सी बनेगी यहाँ पे और यहाँ पे, तो आप बोलेंगे स्टेट बनेगी। और यहाँ पर कौन सी बनेगी? हैविंग बनेगी, क्योंकि हैज have had से हैविंग बनता है। सब्जेक्ट में यहाँ पर है शी, यहाँ पर है this man और यहाँ पर है आपका सीता। अब आपने सब्जेक्ट की दो कंडीशंस तो पढ़ी ली ना मेरे साथ। सब्जेक्ट की दो कंडीशंस क्या पढ़ी हैं? या तो नाउन हो सकता है या तो प्रोनाउन हो सकता है, और अगर तीसरा कुछ दिखेगा तो नाउन की फैमिली मिलेगी। अल्टीमेटली नाउन आ रहा है, लेकिन नाउन की फैमिली की कंडीशंस क्या है? या तो दो वर्ड आ रहे होंगे सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट की जगह, या तो तीन वर्ड आ रहे होंगे, या तो चार वर्ड आ रहे होंगे, राइट? सो जरा करके देखते हैं। कह रहा है सब्जेक्ट की प्लेस पर शी आ रहा है। अब शी किसी का नाम तो है नहीं, शी किसी का नाम तो है नहीं, तो जब शी किसी का नाम ही नहीं है तो आप क्या कह सकते हो कि शी नाम नहीं है तो क्या होगा? प्रोनाउन होगा। यहाँ आ जाओ, सब्जेक्ट के प्लेस पर एक वर्ड तो दिख नहीं रहा जो नाउन या प्रोनाउन आप सीधे बना दो उसको, दो वर्ड्स दिख रहे हैं ना, तो अब आप बताओ ना मैन क्या हो गया आपका? नाउन, और नाउन को क्वालिफाई करने वाला वर्ड क्या होता है? एडजेक्टिव। आर्टिकल तो है नहीं, आर्टिकल तो ए और एन और दा ही होता है, राइट? मैं लिख दूं यहाँ पर आर्टिकल आपको सिर्फ तीन मिलते हैं, ए, एन और दा। सब्जेक्ट हो गया, थर्ड वाला देख लेते हैं, सीता, एक ही वर्ड दिखाई दे रहा है ना, या तो नाउन होगा या तो प्रोनाउन होगा। अब क्योंकि सीता एक नाम है तो आपने क्या बोल दिया, यहाँ पे सब्जेक्ट की प्लेस पर क्या यूज हो रहा है? नाउन। तो सब्जेक्ट क्लियर है, वर्ब क्लियर है, इवन वर्ब में भी हमने बता दिया क्योंकि हम उसकी अवस्था डिफाइन कर रहे हैं, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, तो ये स्टेट हो गया। और यहाँ पर अगर हम आएंगे तो हम बता रहे हैं कि उसके पास कुछ है तो हमने हैविंग लगा दिया, राइट? अब जरा हम ऑब्जेक्ट की कंडीशंस ढूंढते हैं। तो पहले तो हमें चेक करना होता है कि ऑब्जेक्ट आ भी रहा है या नहीं आ रहा है। तो हम बोलेंगे she is what, तो आप बोलोगे वो एक औरत है। कैसी औरत है? इंटेलिजेंट औरत है। तो व्हाट का आंसर तो मिल गया, तो ऑब्जेक्ट तो आ रहा है। लेकिन ऑब्जेक्ट की भी कंडीशंस क्या होती हैं, या तो नाउन आएगा या तो प्रोनाउन आएगा, और अगर ज्यादा वर्ड्स दिखे तो नाउन की फैमिली, तो नाउन की फैमिली बनेगी तो आपको लास्ट से चेक करना होता है। नाउन तो मिल गया वुमन, नाउन को क्वालिफाई करने वाला वर्ड क्या हो गया? एडजेक्टिव, और एडजेक्टिव के पहले यहाँ पे जो एन लगा हुआ है वो क्या है आपका? आर्टिकल। तो आपको आर्टिकल, एडजेक्टिव और नाउन मिल गया।
नेक्स्ट आ जाइए, दिस मैन इज व्हाट, ये आदमी क्या है? ये आदमी मेरा दोस्त है, तो मुझे ऑब्जेक्ट तो मिल गया। अब ऑब्जेक्ट की भी कंडीशन चेक करनी है, दो वर्ड्स आ रहे हैं तो दो वर्ड्स आ रहे हैं तो नाउन की फैमिली में जाएगा। अब नाउन पहले ढूंढोगे तो जब आपने नाउन ढूंढा तो आपको यहाँ पे नाउन क्या मिला? फ्रेंड। और एडजेक्टिव क्या मिला? नाउन को क्वालिफाई करने वाला वर्ड माय। नेक्स्ट देख लीजिए, Sita has so many friends. Sita has whom, Sita के पास कौन है? तो सीता के पास दोस्त हैं, लेकिन दोस्त तो है, यहाँ पर ऑब्जेक्ट की जगह पर तीन तीन वर्ड यूज हो रहे हैं। अब आपको पता है ना नाउन आएगा, नाउन प्रोनाउन आएगा, बल्कि नाउन की फैमिली आएगी। तो अल्टीमेटली नाउन की फैमिली में नाउन तो ढूंढना पड़ेगा ना। ये रहा नाउन, नाउन को क्वालिफाई करने वाला वर्ड ये रहा एडजेक्टिव, और एडजेक्टिव को क्वालिफाई करने वाला वर्ड ये रहा एडवर्ब। सो अल्टीमेटली अगर आप कभी भी नोटिस करेंगे तो आपको सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट की प्लेस पर क्या-क्या मिल सकता है? नाउन, प्रोनाउन या फिर नाउन की फैमिली। सो आप लोगों को इसको अच्छे से लर्न करना है आज, और मैं आप लोगों को एक होमवर्क क्वेश्चन दे रही हूँ, उसको आपने मुझे आंसर करके बताना है आफ्टर द वीडियो। मैंने लिखा Shanti lives with a good neighbor. अब आप मुझे after the video comment section में आंसर करके बताएंगे इसमें सब्जेक्ट क्या है और सब्जेक्ट की प्लेस पर क्या आ रहा है। ठीक है, वर्ब आ रही है तो वर्ब क्या डिफाइन कर रही है, एक्शन, स्टेट और हैविंग। और अगर आपको ऑब्जेक्ट मिल रहा है तो ऑब्जेक्ट में नाउन मिल रहा है, प्रोनाउन मिल रहा है या फिर नाउन की फैमिली मिल रही है। विद याद रखेंगे, विद एक प्रेपोजिशन है, ये मैंने आपको यहाँ पे बता दिया, राइट। सो मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए गुड बाय।